अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि दरियाई इलाकों में रहने वाले लोग अपनी खाद की ज़रूरियात को कैसे पूरा करते हैं। फ्रेंड्स, ये दरिया सतलुज का इलाका है और ये जानवर जो हैं ये बिल्कुल दरिया सतलुज के किनारे के करीब ही उन्होंने बांधे हुए हैं। दोस्तों, इनको बांधने का उनका जो मकसद है वो ये है, ये जानवर दो तीन दिन ये एक एकड़ में वो बांधेंगे। ये दिन को चराई करते हैं और रात को इधर ही होते हैं। तो ये अपना पेशाब और gobar जो इधर करेंगे वो डीएपी के जो ज़रूरियात हैं वो उसको पूरी करेंगे। तो उनका मकसद इनको बांधने का ये है, इस एकड़ को डीएपी ना देनी पड़े, क्योंकि जो यूरिया और डीएपी देते हैं ये पेशाब और gobar से उसकी ज़रूरत पूरी होगी। दोस्तों, ये आप देख रहे हैं, ये एक एकड़ में बांधे हुए हैं। दो तीन दिन इधर बांधेंगे तो दो तीन दिन के बाद ये अपने जानवरों को कहीं और मुंतकिल कर देंगे, किसी और एकड़ में। तो इस तरह से अपनी पूरी ज़मीन में डीएपी डालने की इनको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये डीएपी की जो ज़रूरत है वो ख़ुद ब खुद ये gobar और पेशाब से पूरी करेंगे। तो अगर किसी एकड़ में जानवर नहीं बांधे जाते तो ये लोग उसमें gobar को रेहड़ियों और ट्रालियों के ज़रिए उठाकर डाल देते हैं, या सूखी हुई आली जो होती है उसको डालते हैं। तो इस तरह से इनको डीएपी और यूरिया डालने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो ये एक Desi tareeka है जो सदियों से चला आ रहा है। तो हमारे इलाके दरिया सतलुज के किनारे अभी भी ये तरीका राइज है। लोग अपने जानवरों को इसके पंजाबी में कहते हैं बैनी लगाना। लोग बैनियाँ लगाते हैं और खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती, इस तरह से ज़रूरत पूरी हो जाती है। ये मुकम्मल एक Desi tareeka कार है खाद डीएपी और यूरिया से बचने का। ये उसका मुतबादिल तरीका है, बिल्कुल उतनी ताकत ज़मीन को मिलती है। दोस्तों, अगर आपके पास भी ज़्यादा जानवर हैं तो आप भी डीएपी से, इतनी महंगी डीएपी से बचने के लिए अपने जानवरों को ऐसा कर सकते हैं, ताकि इस महंगाई के दौर में इन केमिकल की चीज़ों से बचा जा सके और देसी माहौल की तरफ आया जा सके। अस्सलाम वालेकुम।